Hello everyone, जब हमारे घर में बच्चा होता है तो हम उसकी हर छोटी से छोटी बात पर बहुत ध्यान देते हैं कि देखो बच्चा ने पलटना सीख लिया है या बच्चा बैटने लग गया है या बच्चा हमारे तरफ देख कर स्माइल करने लग गया है बहुत सारी चीज़े हम नोटिस करते हैं और हमें ये चीज़े बहुत अच्छी लगती है तो ऐसी एक चीज़ के बारे में बच्चों का चलना तो देखिए जब आपके घर में बच्चा आता है पहली बार अगर पेरेंट बने हैं तो ऐसे केस में आप हमेशा हर चीज़ बहुत जादा उब्जर्फ करते हैं कि दूसरे का बच्चा तो बहुत जल्दी चलने लग गया हमारे बच्चे ने अभी तक चलना स्टार्ट नहीं किया सब कुछ ठीक तो है मनमें एक डर सा लगा रहता है तो अगर आपके मनमें वे डर रहता है तो ये वीडियो देकर आपके सारे डर जो है दूर हो जाएंगे आपको इस समझ में आ जाएगा कि क्या चीज नॉर्मल है और क्या चीज नॉर्मल नहीं है किस केस में आपको डॉक्टर के पास जाना है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो बच्चे अक्सर आठ से दस महिने की उम्र में किसी सहारे से सपोर्ट से चलना थोड़ा-थोड़ा स्टार्ट कर देते हैं और 15 से लेके 17 महिने तक का बच्चा जो होता है कि बच्चे की हेल्थ कैसी है कहीं ऐसा तो नहीं बच्चा जो है प्री-मेच्चर हुआ है टाइम से पहले ही हो गया तो अबच्चे को थोड़ा सा टाइम लगता है या फिर अगर बच्चे का वजन कम है बच्चा strong नहीं है या बच्चा बारबा बिमार होता है तो ऐसे केसे में बच्चे थोड़ा सा time ले लेते हैं तो चलिए अब जानते हैं कि क्या-क्या stages होते हैं बच्चे के चलने के सबसे पहला stage होता है बच्चे का घुटनों की बल चलना यानि की crawl करना और ये बच्चे अकसर 6-7 मेने की उम्र में शुरू करते हैं अब शुरू करने से मिरा मतलब है कि एकदम बहुत अच्छे से crawl नहीं करने ले जाते हैं धीरे धीरे गुटनों को थोड़ा सा आगे करके आगे पीछे होना ये बच्चा स्टार्ट करता है ये पहली स्टेज होती है बच्चे के चलने वाले प्रॉसस में नमबर टू स्टेज क्या होती है कि बच्चा यब यहीं चीज़ करने लग जाता है उसके बाद जो next step लेता है बच्चा कि बच्चा जो है किसी चीज़ के support के साथ खड़े होने लग जाता है मतलब बच्चा balance बनाने लग जाता है अपर देखा होगा ना bed या table जो भी आपके घर में होती है उसे पकड़के बच्चा थोड़ देर खड़े रहना जाता है वो बच्चे को जो है पैरों में strength मिल रही है अपर समझ में आ रहा है कि किस तरीके से balance करना है ये next stage होती है बच्चा जो है एक दो कदम रखता है पर फिर गर जाता है ऐसा जो है कुछ दिन तर शलता रहता है क्योंकि बच्चा balance बनाना सीख रहा है किस तरीके से आगे कदम रखके बच्चे को चलना है ये वो सीख रहा है अभी धिरे-धिरे करके और last में जो stage आती हो ये जब बच् किसी support के अच्छे से चलना शुरू कर देता है तो अब आप रिलेट कर पा रहे होंगे कि आपका बच्चा जो है अभी कौन सी चीज चीज जो है कर रहा है अकसर बच्चे जो है एक साल के आसपास जो है ठोड़ा-थोड़ा चलना स्टार्ट कर देता है एकदम अच्छे से जल्दी चलना सीखता है नमबर वन कि आपको बच्चे को डेली मसाज करना है क्योंकि देखिए इस टाइम पर बच्चा चल रहा है बच्चा प्राक्टिस कर रहा है तो बच्चे की दिन में एक बार आप जरूर मसाज कीजिए क्योंकि बच्चे की पैर भी ठक जाते है तो उसको स्टेंथ मिलना जरूरी है बडी को तो मसाज करना अविसली बहुत जरूरी है नमबर टू बच्चे को डाइट भी अच्छी दीजे बच्चे की डाइट में वो सारी चीज़े होनी चाहिए जिससे की बच्चे को स्ट्रेंथ मिले नमबर टू जब बच्चा चलना सीख रहा होता ना उस प्रोसेस में आपको कोशिश करने की बच्चे को नीचे जमीन पर छोड़े ये नी करना है कि आप बच्चे को चलना सिखा रहा है हमेशा बच्चे के साथ भी आपको रहना है इस टाइम पर क्योंकि बच्चे अकसर ऐसे टाइम पर गिर जाते हैं उनको चोट लगने का डर भी होता है जब बच्चे को आप चलना सिखा रहे हैं तो बच्चे को जो है नंगी पैर रनने दीजिए ऐसा नहीं शूस पनाकर या फिर आप कोई भी फुटवेर पनाकर बच्चे को चलना सिखा रहे हैं ऐसा करना बिल्कुल गलत है क्योंकि बच्चा जो है अच्छे से बनाना नहीं सिख पाएगा नंगे पैर आप चलना सिखाएए तो बच्चे को जल्दी समाझ में आएगा किस तरीके से चलना है कैसे बैलेंस बनाना है अगर ठंड बहुत जादा है तो ऐसे केस में या तो आप घर में मैट बिछा सकते हैं ताकि बच्चा उस पर चले या फिर आप बच्चे को बहुत पतली सी सॉक्स बना सकते हैं ताकि जिससे बच्चा अच्छे तरह चल पाए और बच्चे को ठंड भी ना लगे में लेक्स बच्चा जब चलने की प्रोसेस में होता है बच्च चाहिए क्रॉल कर रहा है तो ऐसे टाइम पर मैं आपको बोलोगी कि आप बच्चे को जुना है पूरे पजामा पहना कर रखें क्योंकि बच्चा जब crawl कर रहा होता है तो कई बार उसको जो है इधर घुटने पे जो है scratch वगर आयाता है बच्चे को चोट लगने का डर हो सकता है तो हम नहीं चाहते हैं तो इसलिए पूरा आप उसको बजामा पहना हिए कई बर ऐसा होता है कि बच्चे को आप चलना सिखा रहे हो पर बच्चा थोड़ा इंटरस्ट नहीं ले रहा होता तो ऐसे केस में आप क्या कर सकते हैं बच्चे के सामने थोड़े टॉइस रख दीजो और बच्चे को दूसरे एंड से बुलाइए कि मेरे पास आजाओ ममा के बच्चे को अपने साथ चलना सिखा सकते हैं बच्चे को आप पार्क में लेके जा सकते हैं कि वहां पर कई सारे बच्चे होते हैं तो उन्हें देखकर ही बच्चे थोड़ा मोटिवेट होते हैं लगता है कि हमें भी इस तरह चलना है उनके साथ खेलना है अगर आपका helpful रहा होगा, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, thank you for watching.